आप सभी को मेरा नमस्कार, मैं एडवोकेट priyankdhimole आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 118 के बारे में, जो कि बात करती है टेस्टिफाई के बारे में, अर्थात कि कौन व्यक्ति साक्ष्य दे सकता है या गवाही दे सकता है। तो वीडियो लंबा भी हो सकता है, हो सके तो ईयरफोन मोड पे आ जाएं जिससे आपको समझने में आसानी हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं। भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 धारा 118। भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 का अध्याय 9 साक्षियों के विषय में प्रावधान करता है। इसके अंतर्गत धारा 118 यह बताती है कि कौन व्यक्ति टेस्टिफाई करने में सक्षम है। हालांकि इस धारा के अंतर्गत किसी खास वर्ग के व्यक्तियों या श्रेणी के व्यक्तियों की सूची नहीं दी गई है। गौरतलब है कि इस धारा के अंतर्गत ऐसी कोई आयु भी नहीं दी गई है जो गवाह के गवाही, बयान, साक्ष्य देने की योग्यता के प्रश्न को निर्धारित करती हो। अर्थात साक्ष्य अधिनियम की धारा 118 यह बताती है कि कौन टेस्टिफाई हो सकता है, अर्थात कौन सक्षम है जो क्या है गवाही, बयान या साक्ष्य दे सकता है court में। लेकिन एक विशेष बात यह है कि इस धारा के अंतर्गत आयु नहीं बताई गई है कि व्यक्ति की आयु कितनी होनी चाहिए जिससे कि वो क्या है गवाही दे सके। तो आयु अर्थात उम्र के बारे में इस धारा के अंतर्गत कोई बात नहीं की गई है। पर आगे बढ़ने से पहले आइए भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 118 को पढ़ लेते हैं। यह धारा यह कहती है, 118, कौन साक्ष्य दे सकेगा? सभी व्यक्ति साक्ष्य देने के लिए सक्षम होंगे जब तक कि न्यायालय का यह विचार न हो कि कोमल वयस, अति वार्धक्य शरीर के या मन रोग या इसी प्रकार के किसी अन्य कारण से वे उनसे किए गए प्रश्नों को समझने से या उन प्रश्नों के युक्ति संगत उत्तर देने से निवारित हैं। पहली बात तो यह हो गई कि सभी व्यक्ति साक्ष्य देने में सक्षम होंगे, भले ही वे किसी भी उम्र के हों, जब तक कि न्यायालय का यह विचार न हो कि कोमल वयस अर्थात छोटा बच्चा है या अति वार्धक्य शरीर के, अति वार्धक्य शरीर के अर्थात बुजुर्ग लोग, या मन रोग जो कि क्या है मानसिक रोगी हो अर्थात डिप्रेशन का शिकार हो, या पागल भी कह सकते हैं, कई व्यक्ति पागल भी होते हैं, मनोरोगी कहलाते हैं, या इसी प्रकार के किसी अन्य कारण से वे उनसे किए गए प्रश्नों को समझने से या उन प्रश्नों के युक्ति संगत उत्तर देने से निवारित हैं। देखिए यहाँ पे मना नहीं किया गया है, या तो कोमल वयस अर्थात छोटा बच्चा हो या बूढ़ा हो या कोई मनोरोगी हो तो भी ऐसा माना जाएगा कि वह क्या है सक्षम गवाह है। लेकिन कब नहीं माना जाएगा जब वह क्या है प्रश्नों को समझने में काबिल ही ना हो या फिर उनका उत्तर देने में असमर्थ हो। जैसे मान लीजिए कोई छोटा बच्चा है, उससे court में कोई सवाल पूछा जाता है तो वो क्या उस प्रश्न को समझ नहीं पा रहा है, उसका उत्तर नहीं दे पा रहा है। इसी प्रकार क्या है बुजुर्ग लोग, अब वृद्धावस्था में क्या होता है कि लोग क्या है सोचने समझने की शक्ति क्या है खो देते हैं, तो वो भी क्या है उनसे किए गए प्रश्नों को समझ भी नहीं पा रहे हैं, ना उनका उत्तर दे पा रहे हैं। या फिर मनोरोगी है कोई, वह प्रश्न को समझ नहीं पा रहा है, उसका उत्तर नहीं दे पा रहा है, निवारित रहते हैं, अर्थात उन्हें क्या है मनाही है, उनकी गवाही नहीं मानी जाएगी।
अब मान लीजिए इन तीनों में से कोई भी एक कोई क्या है गवाही देने court में आया। अब उसे सवाल पूछा गया कि आपने घटना देखी, आपने क्या देखा, बताइए। तो इनकी समझ में यही नहीं आया कि इनसे पूछा क्या जा रहा है। भैया सवाल किया जा रहा है कि आपने घटना देखी, घटना में क्या देखा, और ये जवाब देते हैं कि मुझे भूख लगी है, मुझे खाना खाना है। तो ये कहाँ से सुसंगत हो गया? सवाल कुछ और पूछा जा रहा है, जवाब कुछ और आ रहा है उसका। तो ऐसी स्थिति में ये क्या है, निवारित है, अर्थात इन्हें गवाही या साक्ष्य देने की मनाही है। लेकिन एक बात और है, यदि इन तीनों में से कोई भी प्रश्न को समझने में समर्थ है या उसका उत्तर देने में समर्थ है, अर्थात प्रश्न को समझ भी सकता है उसका उत्तर भी दे सकता है, तो फिर ये भी क्या है, साक्ष्य देने में सक्षम होंगे। लेकिन ये डिसाइड कौन करेगा कि ये सक्षम है कि नहीं है? ये न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट डिसाइड करेंगे, क्योंकि सुप्रीम court की कई रूलिंग है इसके ऊपर। ये क्या है, मजिस्ट्रेट और न्यायाधीश के विवेक के ऊपर है कि पहले वह इनकी पहचान करेंगे कि ये गवाही देने में सक्षम है कि नहीं है। यदि प्रश्न को समझने में और उसका उत्तर देने में सक्षम नहीं है तो ये क्या है, निवारित है, इनकी मनाही है, इनकी गवाही या साक्ष्य नहीं माना जाएगा। लेकिन यदि प्रश्न को समझ पा रहे हैं और उसका उत्तर दे पा रहे हैं तो बिल्कुल ये सक्षम होंगे गवाही देने में या साक्ष्य देने में। स्पष्टीकरण, कोई पागल व्यक्ति साक्ष्य देने के लिए अक्षम नहीं है जब तक कि वह अपने पागलपन के कारण उससे किए गए प्रश्नों को समझने से या उनके युक्ति संगत उत्तर देने से निवारित न हो। जैसा कि ऊपर बताया गया, उससे पूछा गया कि घटना के समय आपने क्या देखा, वो कहने लगा मुझे भूख लगी है। तो ये क्या है, ना प्रश्न को समझ पाया ना युक्ति संगत उसका उत्तर दे पाया, तो ये क्या है, सक्षम नहीं है, अर्थात अक्षम है। लेकिन यदि सवाल को समझ भी रहा है और उसका उत्तर भी सही दे रहा है, भले ही वो पागल ही क्यों ना हो, तो फिर ये क्या है, अक्षम नहीं है, ये क्या है, सक्षम व्यक्ति है। अर्थात ये भी क्या है, वह साक्ष्य देने के लिए सक्षम होगा और उसकी गवाही या साक्ष्य क्या है, माना जाएगा court में। अब यहाँ यह ध्यान में रखा जाना चाहिए कि धारा 118 के अंतर्गत अदालत के ऊपर यह एक जिम्मेदारी डाली गई है, या यह कहें कि इसे अदालत के विवेक पर छोड़ा गया है कि वह यह देखे कि क्या एक व्यक्ति जो गवाह के रूप में उसके समक्ष उपस्थित हो रहा है, वह अदालत द्वारा उसके समक्ष रखे गए सवालों को समझने में एवं उनका युक्ति संगत रेशनल जवाब देने में सक्षम है अथवा नहीं। मतलब क्या है, court की जिम्मेदारी है। court की किसकी, न्यायाधीश की या मजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी है। उनके विवेक पर छोड़ा गया है कि वह पहले पहचान करें ऊपर बताए गए तीनों व्यक्तियों में से, यदि छोटा बच्चा, कोई कोमल वयस है, या फिर कोई बुजुर्ग है या कोई पागल है, तो यह न्यायाधीश और मजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी है कि पहले तो वह यह समझें कि भैया यह व्यक्ति गवाही या साक्ष्य देने में सक्षम है कि नहीं है, भले ही पागल हो छोटा हो उससे मतलब नहीं है, प्रश्न को समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है और उसका उत्तर सही दे रहा है कि नहीं दे रहा है। यदि दे रहा है तो वह भी क्या है, सक्षम व्यक्ति कहलाएगा गवाही या साक्ष्य देने के लिए। तो न्यायाधीश और मजिस्ट्रेट के विवेक पर छोड़ा गया है। अब यदि कोई गवाह बहुत ही छोटा बच्चा या बच्ची है या वह बहुत वृद्ध है, या वह मानसिक बीमारी से जूझ रहा है, और जिसके चलते अदालत को यह लगता है कि ऐसा व्यक्ति अदालत द्वारा उसके समक्ष रखे गए सवालों को समझने में एवं उनका युक्ति संगत जवाब देने में सक्षम नहीं हो सकेगा, तो ऐसे व्यक्ति को टेस्टिफाई करने में सक्षम नहीं माना जाएगा। अर्थात ना तो वो सवाल समझ पा रहा है ना उसका जवाब दे पा रहा है, तो टेस्टिफाई करने में सक्षम नहीं माना जाएगा, अर्थात गवाही या साक्ष्य देने में सक्षम नहीं माना जाएगा। बाल गवाह की स्थिति, यदि हम भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 118 को देखें तो हम यह पाएंगे कि चूंकि यह धारा किसी गवाह के अदालत के समक्ष गवाही देने में क्षमता के लिए एक विशेष कारक के रूप में किसी विशेष उम्र को निर्धारित नहीं करती, इसलिए कम आयु के बच्चे को भी गवाही या साक्ष्य देने की अनुमति दी जा सकती है यदि ऊपर बताई गई शर्तें पूरी हो जाएं। मतलब हमने ऊपर साक्ष्य अधिनियम की धारा 118 को पढ़ा, उसमें यह कहीं भी मेंशन नहीं है, कहीं भी नहीं लिखा है। क्या नहीं लिखा है? उम्र के बारे में कहीं भी मेंशन नहीं है उसमें कि मैक्सिमम एज क्या होगी गवाही देने की या साक्ष्य देने की, और न्यूनतम उम्र क्या होगी। मतलब कि कोई भी व्यक्ति गवाही दे सकता है, भले ही उसकी उम्र कुछ भी हो, लेकिन शर्त क्या है कि वह पहले तो सवाल को समझने को तैयार हो और उसका जवाब देने को तैयार हो। यदि एक छोटा बच्चा भी सवाल समझने को तैयार है, उसका जवाब देने को तैयार है, तो ऐसे छोटे बच्चे को भी क्या है, गवाही या साक्ष्य देने की अनुमति न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट द्वारा दी जा सकती है। हालांकि यह जरूर है कि उसके पास अदालत द्वारा उसके समक्ष रखे गए प्रश्नों को समझने और उसका तर्कसंगत उत्तर देने की बौद्धिक क्षमता मौजूद होनी चाहिए। यह बात जस्टिस ब्रेबर द्वारा व्हीलर बनाम यूनाइटेड स्टेट्स 159 यूएस 523 के मामले में भी साफ तौर पर कही गई थी। मतलब प्रश्न को समझने की और उसका उत्तर देने की क्या है, बौद्धिक क्षमता मौजूद होनी चाहिए, इस केस में यह कहा गया था। गौरतलब है कि ओथ्स एक्ट 1969 की धारा 4 के अनुसार सभी गवाहों को शपथ या सत्योक्ति लेने की आवश्यकता होती है, परंतु 12 वर्ष से कम उम्र के किसी बालक बालिका के गवाहों को इससे छूट दी गई है। इसलिए यदि न्यायालय इस बात को लेकर संतुष्ट है कि 12 वर्ष से कम उम्र का बच्चा एक सक्षम गवाह है, तो न्यायालय द्वारा इस तरह के गवाह की शपथ या सत्योक्ति लिए बिना उसकी जांच की जा सकती है। यह कहा गया है दत्तू रामराव सखारे बनाम महाराष्ट्र राज्य उन्नीस सौ सत्तानवे पांच एस एस सी तीन सौ इकतालीस में। मतलब कि ओथ्स एक्ट की धारा 4 यह कहती है कि जब भी कोई गवाह कोर्ट में आएगा तो उसे क्या है, शपथ दिलाई जाएगी, उसके बाद ही उसकी गवाही या बयान होंगे। लेकिन यदि 12 वर्ष से कोई कम उम्र का बच्चा, बालक या बालिका है तो उन्हें ऐसी शपथ दिलाने से क्या है, छूट दी गई है। यह कहा गया है सुप्रीम कोर्ट द्वारा इस केस में। क्या संपुष्टि कोरोबोरेशन है आवश्यक? इस बारे में शीर्ष अदालत की एक साफ राय यह रही है कि एक बाल गवाह की गवाही पर भरोसा किया जा सकता है अगर अदालत को यह पता चलता है कि उसके पास शपथ के दायित्व की पर्याप्त बुद्धिमत्ता और समझ है। सावधानी के रूप में अदालत को बाल गवाह की गवाही बयान के लिए पर्याप्त पुष्टि प्राप्त करनी चाहिए। यदि बाल गवाह की गवाही बयान को विश्वसनीय और सत्य पाया जाता है और रिकॉर्ड पर अन्य साक्ष्य द्वारा उसकी पुष्टि की जाती है तो इसे बिना किसी हिचकिचाहट के स्वीकार किया जा सकता है। गौरतलब है, इस नियम को अदालत द्वारा कानून के नियम की बजाय एक व्यवहारिक नियम के तौर पर देखा गया है। मतलब कि court को पहले क्या है, संपुष्टि कर लेनी चाहिए, मतलब कंफर्म कर लेना चाहिए एक बार, दो बार, तीन बार, या वेरिफिकेशन भी कह सकते हैं, इसे वेरीफाई करना भी कह सकते हैं कि जिस बाल गवाह अर्थात छोटे बच्चे की गवाही हो रही है, उसने जो बयान दिए हैं उनकी क्या है, पर्याप्त पुष्टि करनी चाहिए, तभी उसकी गवाही क्या है, विश्वसनीय है या सत्य है, और तभी उसको क्या है, रिकॉर्ड पर लेना चाहिए। अच्छे से समझने के लिए एक उदाहरण समझते हैं। देखिए, समझने के लिए घटना बहुत ही गंभीर बताने वाला हूं, इसलिए इसे अन्यथा भी ना लें और भगवान करे किसी के जीवन में ऐसा कभी ना हो। तो आइए समझते हैं, ये रहा उदाहरण। मान लीजिए एक चार पांच साल का बच्चा है जो क्या अभी अभी बोलना सीखा ही है। वह क्या है, अपने माता पिता के साथ क्या है, घर में रह रहा था। सिर्फ तीन ही लोग थे, माता पिता और छोटा बच्चा। अब होता क्या है कि किसी पुरानी रंजिश के चलते हुए एक व्यक्ति क्या है, घर में आता है रात के समय और उस बच्चे के माता पिता को क्या है, वहीं हत्या करके चला जाता है उनकी। अब उसे यह नहीं पता रहता कि घर में क्या है, एक छोटा बच्चा भी है, तो माता पिता की हत्या करता है और वो क्या है, वहां से चला जाता है। अब वो छोटा बच्चा क्या है, गेट की सिंध में से, दरार में से सब कुछ देख रहा था जब वह व्यक्ति उसके माता पिता की हत्या कर रहा था। लेकिन बच्चा सहम गया, डर गया, इसलिए वह कुछ बोला भी नहीं और चुपचाप पूरी घटना को क्या है, देखता रहा। और वो व्यक्ति क्या है, उसके माता पिता की हत्या करके वहां से चला जाता है। लेकिन वो छोटा बच्चा क्या है, डर के मारे सहम के पलंग के नीचे बैठ जाता है, छुप जाता है। अब सुबह कॉलोनी के लोग देखते हैं कि गेट खुला हुआ है इनका, दूध का पैकेट भी बाहर रखा हुआ है, न्यूज़पेपर भी बाहर पड़ा हुआ है, ऐसा क्या हो गया। तो लोग आते हैं, चेक करते हैं, गंभीर माहौल हो जाता है पूरी कॉलोनी का। फिर क्या है, पुलिस को बुलाया जाता है। पुलिस आती है, चेक करती है पूरी घर को, फिर उनको बच्चा मिलता है। बच्चा डरा सहमा हुआ, कुछ बोलने की स्थिति में नहीं था। फिर पुलिस द्वारा क्या रिश्तेदारों से संपर्क किया जाता है, केयर टेकर से संपर्क किया जाता है और यह इंतजार किया जाता है कि बच्चा कब सही स्थिति में आ जाए और बात करने की स्थिति उसकी बन जाए। इसके बाद पुलिस जांच करती है, फॉरेंसिक टीम को बुलाती है, पूरे घर की जांच होती है, सीसीटीवी कैमरों की भी जांच होती है वहां पर जो कॉलोनी में लगे हुए थे। पे पुलिस एक व्यक्ति को क्या है, गिरफ्तार भी कर लेती है। इसके बाद चालान पेश किया जाता है court में। उस आरोपी अर्थात कथित हत्यारा, उसे भी court में पेश किया जाता है। चूंकि court क्या है, एफआईआर पर इतना भरोसा नहीं करती जब तक कि पर्याप्त सबूत ना हो, तो इसलिए court क्या है, हर फैक्ट को देखती है, हर चीज की बारीकी से जांच करवाती है। अब पुलिस क्या है, गवाहों की सूची में उस बच्चे का नाम भी देती है। चूंकि बच्चा अच्छी स्थिति में आ गया था और उसने पुलिस को सारी बातें बता दी, तो फिर क्या है, बच्चा court में गवाही देने के लिए आता है। चूंकि हत्या का मामला है तो क्या है, सेशन court द्वारा विचारणीय है। अब यहाँ पे क्या है, यही बात आ गई कि बाल गवाह अर्थात छोटा गवाह है, तो सत्र न्यायाधीश जो न्यायाधीश होंगे उन्हें क्या है, पर्याप्त पुष्टि करनी पड़ेगी कि बच्चा सवाल समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है और उसका जवाब देने में सक्षम है कि नहीं है। तो इस पुष्टि करने के लिए न्यायाधीश के क्या है, विवेक के ऊपर है, वो क्या हथकंडे अपनाते हैं। अब मान लीजिए कि बच्चे की court रूम में एंट्री होने से पहले न्यायाधीश ने क्या है, आरोपी को क्या है, court के बाहर करवा दिया थोड़ी देर के लिए। और फिर court का जो चपरासी रहता है या गार्ड रहता है, उससे यह कहा गया कि एक काम करो, बाहर जाओ, चार पांच लोगों को बुला के लाओ। लाइन से सबको खड़ा करते हैं और देखते हैं कि बच्चा किसको पहचानता है या किसके ऊपर उंगली उठाता है। अब आरोपी के साथ क्या है, पांच लोगों को और खड़ा कर दिया गया लाइन से। अब बच्चे ने क्या है, आओ देखा न था और झट से पहचान लिया उसको। भाई स्वाभाविक सी बात है, उसके माता पिता की हत्या हुई है, क्यों नहीं पहचानेगा वो। तो सवाल पूछा गया कि बताओ बेटा कौन था इनमें से। तो ये क्या है, प्रश्न पूछा गया, प्रश्न बच्चा समझ भी गया और झट से उसने क्या उसका उत्तर भी दे दिया कि ये था। तो ये क्या है, पुष्टि हो गई। लेकिन यहां पे बात हो रही है पर्याप्त पुष्टि की। अभी भी न्यायाधीश के मन में कुछ प्रश्न उठ सकते हैं कि हो सकता है गलत पहचान रहा हो, तो पर्याप्त पुष्टि करेंगे। जाओ चार लोगों को और बुला के लाओ। अब टोटल हो गए दस लोग। अब न्यायाधीश फिर से पूछते हैं, बताओ बेटा अब कौन था इनमें से। बच्चा जाता है और उसी के ऊपर उंगली उठा देता है फिर से कि यही था। अब यहां पे क्या है, पर्याप्त पुष्टि हो गई। पर्याप्त पुष्टि अर्थात न्यायाधीश को एक कंफर्म हो गया है कि बच्चे से एक सवाल दो तीन बार पूछा गया, उसने प्रश्न को समझा भी और उसने उत्तर बार बार वही दिया, तो यह क्या है, पुष्टि हो गई। तो फिर इस बाल गवाह का बयान क्या है, विश्वसनीय और सत्य पाया जाता है। तो फिर क्या है, रिकॉर्ड पर इसे ले लिया जाता है। दत्तूराम राव सखारे बनाम महाराष्ट्र राज्य उन्नीस सौ संतानवे पांच एस एस सी तीन सौ इकतालीस के मामले में यह आयोजित किया गया था कि इस बात का कोई नियम नहीं है कि केवल बाल गवाह की गवाही के आधार पर किसी को दोषी नहीं ठहराया जा सकता। हालांकि समझदारी के एक नियम के रूप में न्यायालय का यह मानना है कि अन्य भरोसेमंद सबूतों से बाल गवाह की गवाही की संपुष्टि वांछनीय है। अर्थात इस केस में यह कहा गया सुप्रीम court द्वारा कि यदि कोई बाल गवाह गवाही दे रहा है तो इसी आधार पर दोषी नहीं ठहराया जा सकता किसी व्यक्ति को, क्योंकि यह क्या एक समझदारी का नियम है। तो न्यायालय को यह मानना है कि यह भरोसेमंद सबूतों से बाल गवाह की गवाही संपुष्टि वांछनीय है कि नहीं है। मतलब ऊपर बच्चे ने क्या है, गवाही दी, दो बार तीन बार पहचान लिया उसको, तो केवल इसी आधार पर दोषी नहीं ठहराया जा सकता। तो फिर कैसे दोषी ठहराया जाए? भरोसेमंद सबूतों और बच्चे की गवाही दोनों को मिलाई जाए। मतलब पुलिस ने यदि कोई चार्जशीट दाखिल की है तो उसमें मेडिकल और फॉरेंसिक की रिपोर्ट भी होगी कि घटना स्थल पर चाकू मिला या कोई हथियार मिला। यदि हथियार नहीं भी मिला है तो अन्य कोई वस्तु जैसे कि उस आरोपी का बाल या उसके फिंगरप्रिंट या उसके नखूनों के अंदर की जो जांच हुई थी उसमें कोई ब्लड क्लॉट पाया गया क्या, तो इन सबूतों से क्या है संपुष्टि हो जाए। ये सबूत तो क्या है इशारा कर ही रहे हैं आरोपी के ऊपर, यदि कुछ ही मिल जाता है उसके खिलाफ तो ये तो क्या है भरोसेमंद सबूत हो ही गए। अब क्या है बच्चा भी गवाही दे रहा है, उसी व्यक्ति को पहचान रहा है, तो यह क्या है संपुष्टि हो गई उस चीज की, यह कहा गया है इस केस में। वहीं पंछी एवं अन्य बनाम उत्तर प्रदेश राज्य उन्नीस सौ अंठानवे सात एस एस सी एक सौ सतहत्तर के मामले में यह माना गया था कि एक बाल गवाह की गवाही साक्ष्य का अधिक सावधानी के साथ मूल्यांकन किया जाना चाहिए।
बाल गवाह की गवाही को पर्याप्त पुष्टि प्राप्त होनी चाहिए और यह नियम कानून के नियम से अधिक है, व्यवहारिक ज्ञान का नियम है। देखिए, ऊपर जो चर्चा की गई थी सबूतों से और बच्चे की गवाही से कंफर्म कर लेना चाहिए, वही इस केस में कहा गया है कि पर्याप्त पुष्टि प्राप्त होनी चाहिए। बाल गवाह के साक्ष्य की करीबी से जांच है आवश्यक। इसके अलावा सूर्यनारायण बनाम कर्नाटक राज्य 2001 CRLJ 705 के मामले में भी उच्चतम न्यायालय द्वारा यह साफ किया गया था कि एक बाल गवाह की गवाही को प्रथम दृष्टया खारिज करने की आवश्यकता है। लेकिन हां, न्यायालय के लिए यह जरूर आवश्यक है कि वह विवेक के एक नियम के रूप में बाल गवाह की गवाही की करीबी से जांच करे और केवल तब जब वह उसकी गुणवत्ता और विश्वसनीयता के बारे में आश्वस्त हो जाए, वह अपने विश्वास को उस पर आधारित कर सकता है। मतलब इस केस में यह कहा गया कि एक बाल गवाही की गवाही को प्रथम दृष्टया खारिज करने की आवश्यकता नहीं है, पहले उस गवाह की करीबी से जांच कर ले और उसकी गुणवत्ता और विश्वसनीयता के बारे में आश्वस्त हो जाए। यदि आश्वस्त नहीं है तो ही खारिज करे, वरना खारिज करने की आवश्यकता नहीं है। देखिए, ये क्या है, जजमेंट रहते हैं जो कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए जाते हैं। तो जैसे आपको इस केस को ढूंढना है और सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, आप चाहें तो पता है गूगल सर्च भी कर सकते हैं केस नंबर डाल के, नहीं तो होता क्या है, ये क्या है, पार्टीज का नाम हो गया, जजमेंट कब आया, 2001 में आया, और ये जजमेंट कहाँ दिया गया है, CRLJ criminal law journal में दिया गया है। एक मैगजीन आती है, एक बुक आती है, और कहाँ दिया गया है, पेज नंबर 705 पे दिया गया है। तो इस प्रकार भी आप क्या है केस को ढूंढ सकते हैं। जैसे कि आप इस केस को क्या है कोर्ट में पेश करना चाहें तो क्रिमिनल लॉ जर्नल ये बुक है, ये शॉर्ट नेम है CRLJ, 2001 का जजमेंट है, पेज नंबर 705 पे आप देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा ये। तो वहां से आप इसकी फोटो कॉपी करवा के क्या है कोर्ट में पेश कर सकते हैं। और न्यायाधीश महोदय क्या है कंफर्मेशन के लिए बुक भी मांग सकते हैं आपसे कि दिखाइए कहाँ लिखा है क्रिमिनल लॉ जर्नल में, तो आपको वो भी दिखानी पड़ सकती है। तो इस प्रकार क्या है आप केस को ढूंढ सकते हैं। बस मैं आपको इसका मतलब समझा रहा था, कई लोग क्या है कंफ्यूज होते हैं कि ये क्या नंबर लिखा रहता है, तो बीच में क्या है मैगजीन या बुक्स का नाम लिखा रहता है, ये जजमेंट का ईयर रहता है और यहाँ पे पेज नंबर रहता है। कई बार ब्रैकेट में एक या दो भी लिखा हो सकता है। जैसे 2001 में CRLJ ने क्या है चार बुक छापी, तो वहां ब्रैकेट में फिर क्या है इसके आगे ब्रैकेट में 1 2 3 ये भी लिखा हो सकता है। वो क्या है वॉल्यूम नंबर रहता है, मतलब कौन सी वॉल्यूम संस्करण में क्या है छापा गया है, तो वो भी वहां पे क्या है लिखा हो सकता है। तो इस प्रकार क्या है केस को ढूंढा जाता है। और यदि ज़्यादा ही दिक्कत है तो आप क्या है ऑनलाइन भी सर्च कर सकते हैं। एक बाल गवाह की गवाही की अदालत द्वारा गंभीरता से जांच की जानी चाहिए, इसलिए भी आवश्यक हो जाती है क्योंकि चूंकि एक बच्चा अति संवेदनशील होता है और इसलिए वह दूसरों के बहकावे में आ सकता है और इस प्रकार से वह ट्यूटरिंग का एक आसान शिकार हो सकता है। अर्थात एक बाल गवाह होता है वह क्या अति संवेदनशील, अर्थात एक कोमल हृदय का होता है। हो सकता है किसी की बातों में आके बहकावे में आके गवाही दे दे।
या फिर इस प्रकार की वह ट्यूटरिंग का एक शिकार हो जाए। ट्यूटरिंग का अर्थात पढ़ा सिखा देना, बेला फुसला देना, समझा देना, ये क्या है, ट्यूटरिंग कहलाती है। पप्पू एवं अन्य बनाम छत्तीसगढ़ राज्य सीआरए नंबर नौ सौ अड़सठ ऑफ 2012 के मामले में वर्ष 2019 में छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय ने यह देखा था कि बाल गवाह की एक प्रारंभिक जांच का आयोजन महज सावधानी का एक नियम है और न्यायाधीश पर इसको लेकर कोई कानूनी बाध्यता नहीं है। अदालत ने यह भी माना था कि यह वांछनीय है प्रारंभिक जांच के बाद न्यायालय द्वारा इस बाबत रिकॉर्ड बनाया जाए जिसमें यह राय रखी जाए कि मौजूदा बाल गवाह सच बोलने के कर्तव्य को समझता है। बाल गवाह की क्षमता की जांच कैसे की जाए? जस्टिस ब्रेबर द्वारा व्हीलर बनाम यूनाइटेड स्टेट्स के मामले में साफ तौर पर कहा गया था कि एक बाल गवाह को पहले एक सक्षम गवाह बनना होगा, इसके बाद ही उसका बयान स्वीकार्य होता है। इस सवाल पर निर्णय कि क्या एक बाल गवाह के पास पर्याप्त मानसिक स्तर, बुद्धि, मानसिक परिपक्वता मौजूद है, मुख्य रूप से ट्रायल जज के द्वारा लिया जाता है, जो बाल गवाह के शिष्टाचार, बुद्धिमत्ता या उसकी कमी को नोटिस करता है। मतलब जो ट्रायल जज है जिनकी कोर्ट में केस चल रहा है, उन जज के ऊपर ही है कि वह इस बात को नोटिस करें कि बच्चा जो है उसका मानसिक स्तर क्या है, उसकी बुद्धि क्या है और उसकी मानसिक परिपक्वता क्या है। यह नोटिस करना और पता करना क्या है न्यायाधीश के ऊपर है। यह कहा गया है निवृत्ति पांडुरंग कोकाटे बनाम महाराष्ट्र राज्य 2008 12 एससीसी 565। उक्त न्यायाधीश द्वारा ऐसा निर्णय लेने के लिए किसी भी प्रकार की परीक्षा का सहारा लिया जा सकता है। परीक्षा किसकी? बाल गवाह की। मतलब उसका शिष्टाचार, बुद्धिमत्ता और परिपक्वता, मतलब बाल गवाह का मानसिक स्तर क्या है, बुद्धि क्या है, मानसिक परिपक्वता क्या है, अर्थात गवाही देने के लिए सही है कि नहीं है वो। तो इसके लिए क्या है, वह न्यायाधीश जिसकी कोर्ट में केस चल रहा है किसी भी प्रकार की परीक्षा उस बच्चे की अर्थात बाल गवाह की क्या है कर सकता है। जैसा कि ऊपर डिस्कस किया था, लाइन से 10 लोगों को खड़ा कर दो, अब बच्चा पहचान के बताएगा कौन था। तो किसी भी प्रकार की परीक्षा क्या है न्यायाधीश कर सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट है, इस केस में कही गई है यह बात। रतन सिंह दलसुख भाई नायक बनाम गुजरात राज्य 2004 एक एसएससी चौसठ। हाल ही में पी रमेश बनाम राज्य क्रिमिनल अपील नंबर 1013 of 2019 at SLP CRL number 4169 of 2018 के मामले में न्यायमूर्ति धनंजय वाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति इंदिरा बनर्जी की शीर्ष अदालत की पीठ ने भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 118 और बाल गवाह के बारे में स्थिति को स्पष्ट करते हुए कहा था कि किसी भी उम्र का व्यक्ति अदालत में गवाही देने के लिए सक्षम है यदि वह एक गवाह के रूप में रखे गए प्रश्नों को समझने में सक्षम है और ऐसे प्रश्नों के उत्तर देता है जिन्हें समझा जा सकता है। ये क्या है, लेटेस्ट जजमेंट है जो कहता है कि कोई भी किसी भी उम्र का व्यक्ति क्या है, भले ही वह बाल गवाह क्यों ना हो, बच्चा क्यों ना हो, गवाही देने के लिए सक्षम है, बस वो क्या है प्रश्नों को समझे और उनका उत्तर दे दे जिन्हें वह क्या है समझ रहा है। कम आयु के एक बच्चे को भी गवाही देने की अनुमति दी जा सकती है यदि उसके पास प्रश्नों को समझने और तर्कसंगत उत्तर देने के लिए बौद्धिक क्षमता है। एक बाल गवाह केवल तभी अक्षम हो सकता है जब अदालत यह मानती है कि बच्चा प्रश्नों को समझने और उनका सुसंगत जवाब देने में असमर्थ है।
अंत में यह कहा जा सकता है कि यदि बाल गवाह अदालत द्वारा उसके किए गए प्रश्नों को समझता है और उन सवालों के तर्कसंगत जवाब देता है तो यह माना जा सकता है कि वह एक सक्षम गवाह है जिसकी अदालत द्वारा जांच की जा सकती है। एक बाल गवाह केवल तभी गवाही साक्ष्य देने में अक्षम माना जाएगा जब अदालत को यह लगे कि बाल गवाह अदालत के सवालों को समझने और उनका एक सुसंगत और समझदार तरीके से जवाब देने में असमर्थ है। यही बात क्या है एक बुजुर्ग पर भी लागू होती है और यही बात क्या है एक मनोरोगी व्यक्ति पर भी लागू होती है। भले ही वो मनोरोगी हो या किसी मानसिक बीमारी से जूझ रहा हो, लेकिन यदि वह क्या है प्रश्न को समझ रहा है और उसका सुसंगत और समझदार तरीके से उत्तर दे रहा है तो ऐसा व्यक्ति भी क्या है सक्षम गवाह माना जाएगा। तो यही था आज का हमारा टॉपिक कि सक्षम गवाह कौन होता है। तो होप गाइस वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि इसकी पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दी गई है, वहां जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। मैं एडवोकेट priyankdhimole आपसे विदा लेता हूं। Thank you so much.